दोस्तों, आप सभी bihar police constable भर्ती परीक्षा 2023 इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट एग्जाम डेट के बारे में जानना चाहते हैं। आखिर एडमिट कार्ड कब आएगा, परीक्षा कब होगी? अभी जो देखिएगा दोस्तों 24 सितंबर 2023 पहला चरण का जो एग्ज़ाम डेट निर्धारित है, तो क्या इस डेट में परीक्षा होगी या नहीं? अगर नहीं होती है तो परीक्षा कब होगी? तो सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं। तो चलिए आप सभी चीज़ों के बारे में देखिए। अभी देखिएगा दोस्तों, तो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट पर भर्ती आई है और इस भर्ती में आपका जो सबसे मेन टारगेट होना चाहिए, आप देखिएगा तो नवंबर महीने में, यानी इसी साल नवंबर 2023 में बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट का जो रिजल्ट दिया जाएगा, लिखित परीक्षा का रिजल्ट दोस्तों, तो आपका जो टारगेट रहना चाहिए कि इस रिजल्ट के पीडीएफ में मेरा रोल नंबर कैसे आए। परीक्षा भी आप दे दीजिएगा लेकिन रिजल्ट ही नहीं आएगा तो परीक्षा देने का मतलब क्या। सबसे पहले तो आप सभी एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड जानना चाहते हैं कि परीक्षा आखिर होगी या नहीं, तो आप सभी एग्ज़ाम डेट को लेकर जो चिंतित है और CSBC का वेबसाइट दिन में 50-50 बार चेक करते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइएगा। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में एक एक करके आप सभी देखिए। और दोस्तों, आप सभी के लिए एक ज़रूरी सूचना, एप्लीकेशन पर जो bihar police का स्पेशल कोर्स है, तो अभी आप लोगों को जो छूट दिए थे तो ये छूट का आज आखिरी दिन है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप सभी जा कर के फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, फिर कोर्स का प्राइस बढ़ जाएगा। अभी दोस्तों आप सभी CSBC यानी केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के वेबसाइट पर आइएगा तो देखिएगा तो यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों कि CSBC का वेबसाइट आने पर bihar police का जो यहाँ पर सेक्शन है, इसमें आप देखिएगा तो 3 अगस्त फिर 1 अगस्त, तो ये सब था फोटो सिग्नेचर से संबंधित जो कि छात्र हित में दिया गया था। फिर यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी फोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं किए थे या फिर पेमेंट ये सब चीज़ें फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं किए थे तो उसका रिजेक्ट लिस्ट जारी किया गया। तो इसी तरह से हर बार होता है, चरणबद्ध तरीके से सारा कुछ जारी किया जाता है। फिर यहाँ पर एडमिट कार्ड से संबंधित नोटिस ये सब दिया जाता है। अभी तक देखिएगा CSBC की ओर से ऑफिशियली रूप से डेट कुछ भी नहीं दिया गया है। डेट के बारे में जो आपको दोस्तों पता है तो यहाँ पर आप देखिएगा 2 अगस्त को CSBC यानी केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की ओर से लेटर लिखा गया था जिला पदाधिकारी को, जिसमें जो डेट था 24 सितंबर, फिर 1 अक्टूबर, 7 अक्टूबर, 15 अक्टूबर। और यहाँ पर आप दैनिक भास्कर का 3 अगस्त के डेट का ये न्यूज़ भी यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यानी जो दोस्तों अभी जो डेट निर्धारित है तो ये CSBC की ओर से ऑफिशियली नहीं दिया गया है। लेकिन हर बार दोस्तों बिहार के एग्जाम में ऐसा ही होता है, पहले जिला पदाधिकारी को लेटर लिखा जाता है, फिर वहाँ से कंफर्म सारा कुछ होने के बाद निन्यानवे प्रतिशत चांस रहता है कि उसी डेट में परीक्षा। आप देखिएगा कोई भी परीक्षा का तो पहले जिला पदाधिकारी को जो लेटर लिखा जाता है उस लेटर में जो डेट दिया हुआ रहता है उसी डेट के होता है। अभी हाल फिलहाल वाला देखिएगा तो मध्य निषेध सिपाही में भी तो CSBC के वेबसाइट पर मात्र एक महीने पहले नोटिस दिया गया था, लेकिन जिला पदाधिकारी को लगभग ढाई महीना पहले डीएम को लेटर लिखा गया था। तो आप सभी को दिखाए थे डेट के बारे में चौदह मई को परीक्षा होगी, फिर एक महीने पहले चौदह अप्रैल को आप देखिएगा तो CSBC के साइड पर नोटिस आया। इसी तरह से दरोगा एग्जाम का भी हुआ, चौंसठ पोस्ट वाला, तो उसमें भी सोलह जुलाई वाले, तो परीक्षा से मात्र उन्नीस दिन पहले एडमिट कार्ड दिया गया था। डायरेक्ट एडमिट कार्ड से संबंधित नोटिस आया जिसमें एग्जाम डेट के बारे में बताया गया। अब आप देखिएगा दोस्तों इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की बात करें तो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले पोस्ट में क्या है दोस्तों कि अब परीक्षा में मात्र अठारह दिन का समय बचा हुआ है। अठारह कहिए कल से सत्रह दिन रहेगा, चौबीस तारीख को प्रथम चरण। तो अब आपको ये लग रहा होगा कि चौबीस तारीख वाला तो अब डेट यहाँ पर क्रॉस हो गया, ये तो होगा नहीं क्योंकि सत्रह अठारह दिन का ही समय है, इतना जल्दी फिर एडमिट कार्ड सब कुछ ऐसा तो कभी होता नहीं है। तो अब परीक्षा पूरी तरीके से टल गया। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आप सभी ये मत भ्रम में रहिए। अगर आप ये भ्रम में रहिएगा फिर तैयारी नहीं कर पाइएगा। और हर बार ऐसा ही होता है, जब भी ऐसा कुछ होता है जहाँ पर कंफर्म नहीं पता रहता, श्योर वाला बात नहीं, ऐसे में क्या होता है कि जो छात्र पहले से तैयारी करते रहते हैं, जिसका बेहतर तैयारी रहता है वो सब छट जाते हैं, जिसका कम तैयारी रहता है वो लास्ट समय में अच्छा तैयारी करते हैं और सिलेक्शन ले लेते हैं। इसलिए आप सभी को रेस में बने रहना है, तैयारी करते रहना है। अगर आप थोड़ा भी ढिलाई कीजिएगा तो आपके जगह पर किसी दूसरे का रिजल्ट हो जाएगा। ये कंपटीशन एग्जाम है, सभी तैयारी करते हैं, रिजल्ट फिक्स है कि एक लाख का आना है। तैयारी करने वाले भी बहुत है, अठारह लाख छात्र है। और ये बताइए दोस्तों कि आप में से किसको किसको ऐसा लग रहा है कि परीक्षा पूरी तरीके से टल जाए। और दूसरी बात देखिएगा तो अभी जैसे जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है आपको यही लग रहा होगा कि हमें कुछ भी तैयारी नहीं है। तो देखिए दोस्तों ये सभी के साथ होता है और आप में से बहुत सारे छात्रों के साथ ऐसा हो रहा था। तो जो भी छात्र एप्लीकेशन से जुड़ करके कोर्स में के साथ जुड़े हैं तो कोर्स में देखिएगा दोस्तों तो अभी आप लोगों को सिर्फ वीवीआर टॉपिक ये सब चीज़ें करवा रहे हैं। तो ये सब पढ़ने के बाद छात्रों का ही एप्लीकेशन पर ही कमेंट रहता है कि सर अब हमें लगता है कि एग्ज़ाम मेरा आसानी से निकल जाएगा। ये नहीं है कि पहले क्या होता था कि क्वेश्चन सेट में बनाते थे तो गलत हो जाता था आते हुए भी। तो ये वीवीआई टॉपिक जो है दोस्तों, तो इसमें आप लोग को वही सब चीज़ें दिए हैं जो जो फिक्स है। bihar police CSBC का पैटर्न है। और अभी आपको एग्जाम के लिए बहुत समय तो नहीं है, तो टॉप पंद्रह सौ पीडीएफ मिला है, क्वेश्चन बैंक का वन लाइनर पीडीएफ मिला है। प्रीवियस ईयर से अभी देखिएगा दोस्तों दरोगा वाला जो मेंस एग्जाम लिया गया जो कि दो दिन पहले तीन सितंबर 2023 को लिया गया, इसमें दोस्तों लगभग 30 से 35 क्वेश्चन जो है सीधा सीधा प्रीवियस ईयर से, जिसमें दरोगा bihar police सभी एग्जाम का क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपका जो bihar police वाला एग्जाम है दोस्तों, इसमें भी आपको प्रीवियस ईयर से अच्छा खासा क्वेश्चन रिपीट देखने को मिलेगा। तो अभी आपको बहुत समय नहीं है कि आप कोई क्वेश्चन बैंक खरीदिएगा फिर अच्छे से याद कीजिएगा। तो अभी आप लोगों को वन लाइनर फॉर्मेट में सीधा आंसर प्रोवाइड करवाए हैं, क्वेश्चन है उसके आगे आंसर है, बस चार पाँच बार पढ़ लीजिए, रिवीजन करके जाइएगा, पूरा का पूरा स्कोर कर लीजिएगा, जो भी प्रीवियस ईयर से आएगा आपका गलत नहीं होगा। इस क्वेश्चन बैंक में दोस्तों दरोगा, बीपीएससी, बिहार एसएससी, bihar police, बिहार के जितने भी परीक्षा है सभी का आप लोगों को क्वेश्चन बैंक यहाँ पर प्रोवाइड करवाए हैं। तो जाइए आज ज्वाइन कर लीजिए, फिर कोर्स का प्राइस कल से बढ़ जाएगा।
अब दोस्तों आप सभी ये जानना चाहते हैं कि परीक्षा होगी कि नहीं होगी, 24 सितंबर वाला जो डेट निर्धारित है तो इस डेट में परीक्षा होगी या नहीं, या फिर पूरी तरीके से एग्जाम डेट बढ़ेगा, तो सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। देखिए दोस्तों CSBC का इस बार मेन टारगेट है। आप देखिएगा बीपीएससी में क्या पैटर्न अपनाया गया है कि देखिएगा सभी सेंटर पर कैमरा लगाया गया था, सीसीटीवी कैमरा, वहाँ से लाइव सारा कुछ देखा जा रहा था। इसके बाद जैमर ये सब चीज़ें, अभी दरोगा एग्जाम में चौंसठ पोस्ट का मेंस लिया गया तो उसमें भी ऐसा हुआ था, आप लोगों को दिखाए ही थे भर्ती से संबंधित जो आप वीडियो देखे दरोगा वाला तो उसमें बताए थे। तो यही चीज़ें दोस्तों CSBC भी चाहता है कि एग्जाम में किसी भी प्रकार के कोई भी कहीं भी चीटिंग ये सब चीज़ें ना हो, जो भी अगर कुछ दिक्कत है तो उसको सॉल्व किया जाए और पारदर्शी तरीके से 100% परीक्षा हो, जितने पढ़ने वाले कैंडिडेट हैं उसी का सिलेक्शन हो पाए। और अभी आप सभी मार्केट में सुन भी रहे होंगे बहुत सारे अफवाह कि इतना रुपया में ये सब हम सिलेक्शन दिलवा देंगे, तो ये सब इस बार कुछ भी नहीं होने वाला है, बस आपका पढ़ने से ही रिजल्ट होने वाला है। तो आपके पास अभी भी समय है, अगर आप ये सब चीज़ों में रहिएगा तो फिर रिजल्ट होगा नहीं, फिर आपको भर्ती देखने को मिलेगा नहीं। तो CSBC का टारगेट ये है दोस्तों कि 100% कदाचार मुक्त परीक्षा हो, जितने पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं इतने अधिक पदों पर भर्ती आई है, तो ये नहीं कैसे वैसे इधर उधर से रिजल्ट हो जाए। इसीलिए देखिएगा दोस्तों परीक्षा में थोड़ा बहुत देरी हो रहा है। अब देरी हो रहा है तो इससे आपको कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि परीक्षा तो आपको देना ही है। अब मान लीजिए यहाँ पर 24 सितंबर वाला परीक्षा का, तो 24 सितंबर को नहीं हो रहा है तो क्या हो गया, अक्टूबर से तो आपकी परीक्षा हो रही है, तो बहुत ज़्यादा डिले नहीं होने जा रहा है, परीक्षा होगी। अब रही बात दोस्तों 24 सितंबर वाला जो प्रथम चरण है रविवार का, देखिए दोस्तों CSBC अपने अनुसार सब कुछ यहाँ पर दिखेगा तो पहले से सोच विचार के चल रहा है कि हमें दूसरा ऑप्शन भी रहे। तो CSBC में देखिएगा अभी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए टोटल जो फॉर्म फिलअप हुआ है दोस्तों 18 लाख अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए हैं, और एक शिफ्ट में जो एग्जाम लिया जाता है 3 लाख का, और इसके लिए कितना शिफ्ट में परीक्षा लेना पड़ेगा तो छः शिफ्ट में। तो छः शिफ्ट का मतलब क्या हुआ, 3 दिन, एक शिफ्ट में 2 परीक्षा ली जाती है 10 से 12 के बीच में, फिर दूसरी पाली 2 से 4 के बीच में। अभी देखिएगा यहाँ पर तो परीक्षा आप लोगों का ये नहीं है कि 4 दिन चलने वाला, 3 ही दिन परीक्षा चलेगा, ज़्यादा दिन लेकर के क्या किया जाएगा। पिछली बार देखिएगा तो 2 तारीख में परीक्षा लिया गया था, 14 मार्च 21 मार्च, इससे पहले भी ऐसा ही हुआ था, 12 मार्च 12 जनवरी को परीक्षा लिया गया था, 12 जनवरी 2020, फिर इसके बाद 8 मार्च 2020 को 19 जनवरी को ठंड के कारण से फिर पेपर को रद्द करना पड़ा था, फिर 8 मार्च को परीक्षा 2020 वाला लिया गया था। फिर इसके बाद देखिएगा तो 14 मार्च और 21 मार्च 2021 को परीक्षा लिया गया, जो कि चौरासी सौ पंद्रह पर भर्ती आई थी। इस बार आप लोगों की परीक्षा 3 दिन चलेगी, जिसके बारे में आप सभी को पहले ही बताए थे, एक दिन में 2 शिफ्ट, इस तरह से 3 दिन में परीक्षा 6 शिफ्ट में 18 लाख का एग्जाम लिया जाएगा।
तो यहाँ से जो दोस्तों 24 सितंबर वाला डेट है, तो वैसे भी आप देखिएगा खुद से भी तो छः दिन यहाँ पर इधर आ गया, तो 17-18 दिन एग्जाम में बचा हुआ। तो ऐसा CSBC में कभी भी नहीं हुआ है कि आपको एग्जाम से पहले मात्र 15-16 दिन पहले पता चले एडमिट कार्ड, ये सब चीज़ें। तो इसलिए दोस्तों 24 सितंबर वाला अब पूरी संभावना है कि नहीं के बराबर 24 सितंबर को परीक्षा होगी। लेकिन जो 1 अक्टूबर वाला डेट है, 1 10, इसके बाद देखिएगा 7 तारीख, फिर इसके बाद 15 तारीख, तो आप लोगों की परीक्षा दोस्तों यही तीन डेट को पूरी संभावना है कि ली जाएगी। तो आप सभी देखिएगा तो यहाँ पर 1 अक्टूबर वाले परीक्षा तो एक दो दिनों में उससे रिलेटेड नोटिस जो भी है CSBC की ओर से आप लोगों को बता दिया जाएगा। और परीक्षा दोस्तों ये नहीं कि पूरी तरीके से टल रही है ये सब चीज़ें। यहाँ पर 24 सितंबर के वजह जगह पे देखिएगा पहले से 1 अक्टूबर, फिर 15 अक्टूबर, 7 अक्टूबर वाला डेट तो निर्धारित है, तो यही सब डेट में आप लोगों की परीक्षा ली जाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर CSBC को भी वेबसाइट पर नोटिस के माध्यम से ज़रूर बता देना चाहिए, जिससे 18 लाख छात्र निश्चिंत होकर अपना तैयारी पर फोकस करें। अभी यही लगता है कि अगर 24 वाला मान लीजिए परीक्षा नहीं होता है तो फिर इसी तरह से 1 अक्टूबर का भी बढ़ेगा, 7 अक्टूबर, 15 अक्टूबर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। परीक्षा दोस्तों 10 दिन भले देरी से हो, लेकिन परीक्षा हर हाल में अक्टूबर महीने में लिया जाएगा, क्योंकि इसका रिजल्ट भी जल्द से जल्द देना है। जब ये भर्ती आई थी, भर्ती आने से पहले ही देखिएगा तो आप लोगों का नोटिफिकेशन कब जारी किया गया है, जून में। लेकिन मई महीने में ही दोस्तों दिसंबर का ट्रेनिंग का सारा कुछ तैयारी पहले से ही कर लिया गया है। तो यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया जो अगले साल जनवरी तक हर हाल में कंप्लीट हो जाएगा। अक्टूबर में परीक्षा हर हाल में ले ली जाएगी, तब तो नवंबर लास्ट नहीं तो दिसंबर में रिजल्ट आएगा, फिर फिजिकल जल्द से जल्द करवा करके फरवरी तक फाइनल मेरिट जरूर जारी कर दिया जाएगा। तो पहले से ही देखिएगा bihar police मुख्यालय की ओर से सब कुछ तैयारी कर लिया गया है। भले एक सप्ताह 10 दिन देरी से हो, लेकिन परीक्षा जल्द ली जाएगी और उससे रिलेटेड आप लोगों को वेबसाइट पर नोटिस देखने को मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों फोकस ये रहना चाहिए, एग्ज़ाम कब होगा नहीं होगा इन सभी चीज़ों पर आप मत पड़िए। आपको फोकस ये करना है कि जब रिजल्ट आएगा नवंबर महीने में तो इस रिजल्ट के पीडीएफ में मेरा रोल नंबर कैसे हो, इस पर आप ध्यान दीजिएगा, तब आप मोटिवेट होकर अच्छे से तैयारी में लग जाइएगा। और देखिएगा तो जो भी स्टूडेंट एप्लीकेशन से के साथ जुड़े हैं तो पहले यही लग रहा था कि मेरा रिजल्ट होगा नहीं होगा, क्या होगा नहीं होगा। जब से ये देखिएगा वीवीआई टॉपिक, जो जो फिक्स टॉपिक है CSBC का, जहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा ही जाता है, इसके बाद टॉप 1500 पीडीएफ प्रीवियस ईयर, ये सब सारा कुछ पढ़े हैं। तो पढ़ने के बाद सभी यहाँ पर मोटिवेट हो गए कि हाँ मेरा अब रिजल्ट बिल्कुल होगा, क्योंकि इतने तैयारी कर लिए हैं। तो आप सभी जाइए, फटाफट जुड़ जाइए, जो भी पहले से कंटेंट है सब कुछ आप लोगों को मिलने वाला है। और कोर्स का प्राइस कल से बढ़ जाएगा, वैसे कल सुबह तक रहेगा। अगर आप थोड़ा लेट से वीडियो देख रहे हैं तो फिर भी आपको एक बार देख लेना है।